ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में मैं आपको एक लाइब्रेरी के बारे में बताने वाला हूँ which is very nice library I would say, और आपके काफ़ी घंटों बचा देती है if you are a nice programmer, या आपको पता है कि किस तरीके से चीज़ें इंस्टॉल होती हैं। उस लाइब्रेरी का नाम है autoviz, यानी कि ऑटोमेटिक विजुअलाइजेशन। और जब भी कभी आप ऑटोमेटिक विजुअलाइजेशन के ऊपर काम करते हैं, you need to keep few things in your mind. वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं हम उसको देखते हैं। सबसे पहली चीज़, autoviz की लाइब्रेरी की आप गिटहब में जा सकते हैं, यानी कि इसको मैं ओपन कर लेता हूँ साइट पे, ठीक है। तो ये मेरे पास इसकी गिटहब रेपोजिटरी ओपन हो गई है। इसके अंदर हर एक चीज उन्होंने लिखी होती है, आपने इसे कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे यूज करना है, हर एक चीज। और जो मशहूर ज़माना ऐसी ऑटोमेटिक लाइब्रेरीज हैं उनका ज़्यादातर काम इसी तरीके से मुनहसर होता है। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आपने autoviz Library को इंस्टॉल करना है खुद से और फिर बाद में यहाँ पे इसको रन करना है। इन्होंने तरीका बताया, सबसे पहले आपने एक फोल्डर बना लेना है जिस फोल्डर के अंदर आपने इसको इंस्टॉल करना है, फिर आपने गिट क्लोन करना है, जिससे क्या होगा ये सारे के सारी रेपोजिटरी वहां पे चली जाएगी। And then you will create a conda environment जिसके अंदर पाइथन 3.7 आपने इंस्टॉल करना है और एनाकोंडा के थ्रू उन्होंने ये इस तरीके से लिखा हुआ है। And then you will activate that, autoviz के अंदर जाएंगे और फिर बाद में पिप इंस्टॉल रिक्वायरमेंट की फाइल से आप लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करेंगे। ये सारे का सारा काम है। इसके बाद जब आप उसको यूज करने वाले होंगे then you can utilize that like this. आप क्या करेंगे, जो आपकी फाइल नेम है जो आप रीड करवाते हैं या डेटा फ्रेम है, वो डीएफ यहाँ पे लिखेंगे तो आपको ऑटोमेटिक सारे के सारे रिजल्ट जो हैं ऑटोमेटिकली विजुअलाइज होके आपके सामने आ जाएंगे। And then you can see the examples like this, और आपके पास कुछ इस तरीके से रिजल्ट आएंगे, scatter plot, bar plot, heat map, time series, word cloud and so on so forth. ठीक है, तो ये आपने खुद से इंस्टॉल करना है और इसको खुद से देखना है कि किस तरीके से काम करता है। एक चीज जो मैं आज आपको बता देता हूँ कि जो पहले 2 से 3 स्टेप हैं वो मैं आपको करके दिखाता हूँ and then we will see it together afterwards. ठीक है, तो मैं वीएस कोड में वापस जाता हूँ। यहाँ पे हमारे पास ये मैंने ईडीए के अंदर ही autoviz का एक फोल्डर बना लिया है। ठीक है, ये मैंने autoviz का ईडीए के अंदर फोल्डर बना लिया है। फॉर एग्जाम्पल कैसे मैंने बनाया, जो स्टार्ट में AI ka chilla का हमारे पास ये ईडीए का फोल्डर था, यहाँ पे मैंने autoviz का बना लिया इसके अंदर। ठीक है, ये autoviz का फोल्डर है। अब यहाँ पे मैंने स्टेप बाय स्टेप इसे इंस्टॉल करना है, तो मैं कैसे इंस्टॉल करूंगा? सबसे पहले मैं यहाँ से अपना जो है कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। अब आप गौर करें, अगर मेरे पास ऑलरेडी इसका कमांड प्रॉम्प्ट का यहाँ पे autoviz का एक एनवायरनमेंट बना हुआ है। ठीक है, तो मैं सबसे पहले तो कोंडा डीएक्टिवेट करता हूँ। कोंडा डीएक्टिवेट करने के बाद अब कोंडा ईएनवी लिस्ट करता हूँ।
तो ये मेरे पास सारे के सारे एनवायरनमेंट आ गए। अब मैं कोंडा रिमूव माइनस नहीं, इन्वायरमेंट रिमूव, अपना एनवायरनमेंट पहले रिमूव करता हूँ, माइनस एन autoviz, ठीक है। तो इससे क्या होगा, autoviz जो है मेरा इन्वायरमेंट वो रिमूव हो जाएगा, ताकि मैं स्टार्ट से आपको बना के दिखाऊंगा किस तरीके से ये रन करेगी। It will take a little bit of time. आपको पता है कि कोंडा जब किसी इन्वायरमेंट को रिमूव करने बैठता है तो छोटी-छोटी फाइल्स को भी उसने रिमूव करना होता है। हो गया रिमूव। अब यहां से हमारा काम स्टार्ट होगा, ठीक है। कैसे काम स्टार्ट होगा गौर कीजिएगा, ये इस जगह पे गौर रखिएगा जहां पे मेरा सर्कल आपको नज-, कर्सर आपको नजर आ रहा है। यहां पे मैं कोंडा क्रिएट माइनस एन एक इन्वायरमेंट बना रहा हूं autoviz का। बनाने के बाद मैं यहीं पे Python is equal to 3.7 install कर रहा हूं, 3.7 जैसे कि यहां पे बताया हुआ है, ये चेक करें 3.7। और इसने साथ में ये भी बताया कि यहाँ पे एनाकोंडा भी लिखें, तो इसको असल में यहाँ पे माइनस सी एनाकोंडा कहना चाहिए था, जो इन्होंने नहीं बोला हुआ। वी विल सी दैट, और इसको पहले इंस्टॉल करते हैं। लेट्स सी, मैं यही पाइथन को इंस्टॉल करता हूँ, साथ में माइनस वाई लगा देता हूँ। लेट्स सी, ये मेरे पास इंस्टॉल होगा जी। अब फिर अगला स्टेप आपको बताता हूँ मैं क्या करना है हमने। ये स्टेप गौर से देखिएगा। पाइथन को यहाँ पे इंस्टॉल होने में थोड़ा सा टाइम लगता होता है, अगर आपको पता है तो। हम autoviz के नाम से एक एनवायरनमेंट बना रहे हैं जिसके अंदर पाइथन को ऑलरेडी इंस्टॉल कर रहे हैं 3.7 को। ये हमारा काम है, ठीक है। और ये इंस्टॉल हो रहा है। जैसे ये हमारे पास इंस्टॉल हुआ, हम इसको कोंडा एक्टिवेट autoviz कर लेते हैं। अब जैसे मैंने इसको एक्टिवेट किया, नाउ यू विल सी कि हमारे पास autoviz के अंदर हम मौजूद हैं। यहाँ पे आपने जो काम करना है, आपने गिट को इंस्टॉल करना है। जो स्टार्ट में मैंने आपको गिट इंस्टॉल करवाई थी ना, याद होगा आपको, वो भी चल जाएगी if you want to do. Otherwise आप यहाँ पे अगर आपने नहीं गिट इंस्टॉल की तो यहाँ से कर सकते हैं। गिट क्या है, अगर मैं यहाँ पे जाऊं गूगल पे, गूगल पे जाने के बाद आप गिट लिखें, गिट के बाद इसको गिट एक सॉफ्टवेयर है जो गिटहब रेपोजिटरीज की तरह आपको फेच करने में भी हेल्प करता है, मतलब आप क्लोन कर सकते हैं ऑनलाइन रेपोजिटरीज को। इसके बारे में हमारा पूरा लेक्चर होगा, बट फॉर नाउ ये एक सॉफ्टवेयर हमें जरूरी है। ये क्या करता है, ये सॉफ्टवेयर ये जितनी फाइलें हैं ना यहाँ पे पड़ी हुई, वो सारी की सारी को कॉपी और डाउनलोड कर लेगा। आप यहाँ पे जाएंगे कोड पे, यहाँ पे कॉपी पे क्लिक कर लेंगे तो आपके पास ये एड्रेस आ जाएगा पूरे का पूरा, ठीक है। कॉपी कर लिया आपने और ये आपके पास आ गया। अब मैंने क्या करना है, इसको ईडीए के अंदर autoviz के अंदर सेव करना है। तो मैं सबसे पहले तो आप यहाँ पे होंगे जब आपने इसको ओपन किया होगा, तो आप सीडी करके ईडीए में जाएंगे, यानी कि change directory, CD space EDA, फिर बाद में सीडी स्पेस autoviz. मैं अब autoviz के फोल्डर के अंदर हूं, ठीक है, जो मैंने आपको सीडी का बताया था ना स्टार्ट में, चेंज डायरेक्टरी का, करंट डायरेक्टरी, नाम वाली डायरेक्टरी या प्रीवियस डायरेक्टरी। अब यहां पे मैंने गिट स्पेस क्लोन, ये दो चीजें लिखनी है, फिर स्पेस देनी है और यहां पे एड्रेस पेस्ट कर देना है जो मैंने वहां से कॉपी किया है, git space clone space address. जैसे मैं इस एड्रेस को यहां पे पेस्ट करता हूं, मैं एंटर करता हूं, तो क्या होना स्टार्ट हो गया, पूरे के पूरी फाइल्स उसकी सारी की सारी मेरे पास आ गई हैं, जितनी फाइल्स उस रेपोजिटरी के अंदर थी। ये चेक कीजिए, autoviz के अंदर ये सारी फाइल आ गई हैं। कौन सी फाइल्स? जो यहां पे पड़ी हुई हैं, ये वाली, समझ आई बात की, ये वाली फाइल्स हमारे पास आ गई हैं। अब हम इसके इंस्टॉलेशन के प्रोसीजर को फॉलो करते हैं। इसने बोला था जिस फोल्डर में भी जाना है उसमें चले, जो हमने पहले बनाया हुआ था ये वाला फोल्डर autoviz का, जिसके अंदर हम आगे आने के बाद उसने बोला था गिट क्लोन कर लो। आप पहले भी कर सकते हैं, बाद में भी, पाइथन के बाद भी कर सकते हैं। तो मैंने इस स्टेप को बाद में किया, आप पहले भी कर सकते हैं, डजेंट मैटर। तो आपने इन्वायरमेंट बनाया ये वाला और साथ में एनाकोंडा लिखना है, लिख दें, नहीं लिखेंगे तो इट्स फाइन आई थिंक। उसको एक्टिवेट किया। अब हमने जाना है सीडी autoviz के अंदर, यानी कि ये जो autoviz का फोल्डर है इसके अंदर जा, या अगर आप गौर करें तो रिक्वायरमेंट की फाइल यहां पे पड़ी हुई है, so you can also run the requirement file from here, ठीक है। जो उसने लिखा है वो गलत लिखा हुआ है कि सीडी autoviz में जाएं और वहां पे जाके पिप इंस्टॉल रिक्वायरमेंट करें। तो हम क्या करेंगे, हम खुद से देखेंगे कहाँ पे रिक्वायरमेंट की फाइल है, तो वहां पे जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल रिक्वायरमेंट की फाइल इस autoviz के मेन फोल्डर में पड़ी है, ये देखें। और रिक्वायरमेंट की फाइल होती क्या है, अब इसको गौर से देखिएगा। अगर मैं इसको रिक्वायरमेंट्स पे क्लिक करूं ना, तो ये चेक करें, ये सारी लाइब्रेरीज हैं which you need to run autoviz। Check करें, तो आप एक ही फाइल के अंदर सारी लाइब्रेरीज मेंशन करके उनको इंस्टॉल करते हैं और हर किसी का स्पेसिफिक वर्जन है, ठीक है। पहली आईपाइथन है, दूसरी Jupyter, XLRD, word cloud, NumPy, pi, pi AMG, pandas, NLTK, so on and so forth. तो ये इतनी ज्यादा लाइब्रेरीज यूज करेगी autoviz.
राइट। तो हमने इन सभी को अगर इंस्टॉल करना है तो हम एक फाइल बना के यहीं पे लिखते हैं पिप इंस्टॉल। जब हमने पांडास करनी थी तो पांडास लिख रहे थे, नमपाई करनी थी तो नमपाई कर रहे थे, but now we have to install the whole library pack जो रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी में है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे minus R space requirements dot T X T. Let me see, autoviz के अंदर है, वेट लेट मी सी कि हम कहाँ पे घूम रहे हैं पहले, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। हम इसके अंदर इस जगह पे हैं। Now we have to go here C D autoviz first, तो पहले उसके अंदर जाते हैं फिर बाद में लाइक दिस। अब हम यहाँ पे पिप इंस्टॉल माइनस आर और रिक्वायरमेंट्स की फाइल के साथ उसको इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो एक पाथ हमने और आ गया। मैं, मैं इसको रन करता हूँ जी। अब करें जी रन, रेडी हैं आप? लेट्स रन दिस। और देखिएगा अच्छा खासा टाइम लेना है इसने, रीजन आपको पता है क्योंकि ये इतनी ज्यादा लाइब्रेरीज इंस्टॉल हो रही हैं। मीनवाइल हम रिक्वायरमेंट की फाइल को देखते हैं, आपको यहाँ पे काफी ऐसी लाइब्रेरी नजर आएंगी जो हमने पहले यूज की हैं, काफी ऐसी आएंगी जो अभी आपको नहीं पता। एक्सजी बूस्ट एक Machine Learning की लाइब्रेरी है, देन एक्सटेंशंस है, फिर आपके पास टेक्स्ट ब्लॉब है, इमोजीज हैं, इमोजीज की भी अपनी लाइब्रेरी है अगर आपने इमोजीज यूज करने हो, फिर वर्ड क्लाउड की लाइब्रेरी है, and so on so forth. तो हमारे पास ये सारी की सारी लाइब्रेरीज इंस्टॉल हो रही हैं। We have to wait until this is finished. Minus R का मतलब होता है रिक्रूसिव। रिक्रूसिव का मतलब होता है कि आप इस फाइल के अंदर जो चीजें पड़ी हुई हैं ना सारी की सारी वो रन करनी है आपने। बेसिकली ये कमांड है, पिप इंस्टॉल की कमांड है, जब आप एक फाइल के थ्रू चीजों को इंस्टॉल करते हैं। और ये रिक्वायरमेंट्स की फाइल, जब भी एक, आप एक फाइनल ऐप बना के देंगे, आप रिक्वायरमेंट्स की फाइल भी साथ बना के देंगे, ठीक है। जब भी एक आप फाइनल ऐप बनाते हैं, आपने ये साथ में देनी है कि ये हमारी रिक्वायरमेंट्स हैं, इस ऐप के अंदर ये ये लाइब्रेरीज रन हो रही हैं पाइथन की, ठीक है जी। असमा, असमत भाई कह रहे हैं कि कोई लिख दे अगर ये सारे स्टेप तो मेहरबानी होगी। भाईजान आप खुद लिखे ना, मैं अगर स्टार्ट से बता रहा हूं तो आप खुद से लिखे ना, किसी को जरूर कह रहे हैं आप, पकी पकाई खीर ना खाया करें। अगर मेरी स्पीड आपको तेज लग रही है ना तो मैं ये स्टेप फॉलो कर रहा हूँ, ये स्टेप सारे पड़े हुए हैं, मैंने यही फॉलो किए हैं, मैं इनको कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। ले जनाब स्टेप्स आ जाए, ठीक है। तो आपने ये काम किए हैं।
ठीक हो गया, मेरे पास सारी की सारी इंस्टॉल हो गई हैं। इंस्टॉलेशन के प्रोसीजर को मैंने आपको करके दिखा दिया, यहाँ पे हमारे पास सारी चीज़ें इंस्टॉल हो गई हैं। Now we have to see कि ये रन कैसे करती है। ठीक है, उसको रन करने के लिए we have to go into, बल्कि इधर नहीं, मैं ईडीए के अंदर एक फाइल बनाता हूँ। ईडीए के अंदर यहीं पे बाहर बनाते हैं, फिर ईडीए के अंदर उसको मैं रख देता हूँ। सो ईडीए इसको कहते हैं autoviz, autoviz dot I P Y N B. ठीक है, अच्छा ये जो मैंने स्टेप फॉलो किए हैं, आपको थोड़ा टाइम लगेगा। इसके लिए आपने सेपरेट इन्वायरमेंट बनाना है, एम एल अंडरस्कोर इन्वायरमेंट में नहीं बनाना, आपने सेपरेट इन्वायरमेंट बनाना है। ठीक है, तो यहाँ से मैं अदर कर्नल को सिलेक्ट करता हूँ। मेरे पास यहाँ पे होना चाहिए autoviz का, जो नहीं है। क्यों नहीं है, कोई बता सकता है? क्योंकि आई पी वाई कर्नल ने हमने इंस्टॉल किया हुआ, जो मुझे लगता था, लेकिन वो कहता है कि नहीं ये भी नहीं है। तो दूसरा क्या मसला है, restart, which was a suggestion from one of the persons. Let's see, kernel साहब को देखते हैं कि अब कुछ है कि नहीं उनमें। Python environment and AutoViz, ठीक है जी। और आप गौर करें, ये इसमें पाइथन का वर्जन 3.7.16 है जो उन्होंने बताया था, राइट जी। यहां तक क्लियर होगी बात। अब इसको एक दफा रन करके देखते हैं कि चलती भी है कि नहीं। आपको क्या लगता है ये रन करेगी? मुझे नहीं लग रहा रन करेगी। पर मैं इसको कोड को कॉपी करता हूँ जो उन्होंने बताया हुआ है, सेम वही कोड कॉपी किया है, यहाँ पे करते हैं पेस्ट। तो जी ये हमारे पास आ गई है फाइल। अब हमने यहाँ पे अपना फाइल नेम देना है, कोई भी हो सकता है वो फाइल नेम। तो हम क्या करते हैं, पहले तो मैं autoviz को रन करके देखता हूँ कि ये वाली चीज रन करती है कि नहीं। लेट्स सी। लो जनाब, नो मॉड्यूल autoviz, क्या हाल है? ये क्या गलती हो सकती है इसमें, कोई बता सकता है?
इसमें कहीं पे आपको autoviz नजर आ रही है इस पूरी फाइल के अंदर? तो हम इंस्टॉलेशन के प्रोसीजर को दोबारा देखते हैं कि उन्होंने क्या ऐसी बात कही है जो हम भूल गए हैं, ठीक है। तो उन्होंने बोला है जनाब आपने इंस्टॉलेशन करनी है, तो इंस्टॉलेशन में आपके पास एनाकोंडा प्री रिक्विजिट है, create a new environment and install the required dependency to clone AutoViz, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसको क्लोन किया था और यहाँ से हमने इसको रन कर लिया। लेट्स सी, यहाँ पे तो नहीं कोई ऐसी फाइल पड़ी जो हमने रन करनी है। अक्सर औकात ऐसा भी होता है। हम्म, कुछ नहीं है। तो हम क्या करते हैं, पिप से इंस्टॉल करके देखते हैं autoviz को, शायद हो जाए। सो, यहाँ पे मैं लिखता हूँ कोंडा एनवायरनमेंट और conda activate autoviz pip install autoviz। Hopefully हो जानी चाहिए, अगर ना हुई तो फिर इसको कुछ और हल निकालते हैं। सब कुछ पड़ा हुआ है जी, autoviz का सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गई है। इसको रीस्टार्ट करते हैं कर्नल को। हाँ जी, रन कर पड़ी है, ठीक है, ये मेरे पास रन कर पड़ी है। सो अब हम आगे देखते हैं आगे हमने क्या करना है। मैं लाइन बाय लाइन इसको रन करवाता हूँ। दूसरी भी लाइन रन कर पड़ी है, तीसरी में एरर देगा क्यों कि हमने फाइल नेम नहीं दिया, ठीक है। तो फाइल नेम के लिए हम यहाँ पे import seaborn as S N S करते हैं और D F is equal to S N S dot load data set, इसके अंदर टाइटैनिक करते हैं और यहाँ पे अगर डी एफ करें तो शायद चल पड़े। हाँ जी, किसके पास ये autoviz सारी की सारी इंस्टॉल हो चुकी है अभी तक? Please check your input and try again. कहते जी not able to read file. हम यहाँ से D F to C S V करते हैं और इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं D F dot C S V इसके अंदर।
ये आ गई D F dot C S V. Let's see. हाँ जी, होगी रन। अब मैं आपको सारी बात दोबारा से समझाता हूँ, टेंशन ना लें। ये चेक कीजिएगा, ये आपको इस तरीके से कुछ रिजल्ट देगी, आपको डेटा पकड़ाएगी, and then auto visualization and there are many other things, all plots जो यहाँ पे आते हैं वो बन जाएंगे, and then you can view them one by one. लेकिन जाहिर बात है उसके लिए आपको पूरे की पूरी आउटपुट को यहाँ पे प्रिंट करवाना पड़ेगा। We only did this thing autoviz के साथ। अभी इसके अलावा भी काफ़ी चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल ये आगे वाले कोड्स हैं जो आप रन करेंगे और आपको ऑटोमेटिक विजुअलाइजेशन सारी की सारी मिल जाएगी autoviz क्लास के थ्रू। फाइल नेम आप इंपोर्ट कर सकते हैं और आपके पास कुछ इस तरीके से प्लॉट आ जाएंगे, ठीक है। आप इनको सेव भी कर सकते हैं और आप इनको रन भी कर सकते हैं। तो ये अगर आप ये वाली फॉर्मेट इसके अंदर file name and so on and so forth आप देते जाएंगे तो आपके पास बाकी चीज़ें जो हैं वो भी आना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। बट फॉर नाउ अगर मैं यहाँ से ये वाली चीज़ कॉपी करता हूँ और इसको उसके अंदर मैं रन करता हूँ, कॉमा लगा के, एरर टारगेट वेरिएबल्स, ये हमारे इनको निकाल देते हैं। इसको मैं स्क्रीन को थोड़ा सा छोटा करता हूँ कि रिजल्ट सारे क्यों नहीं आ रहे, and then we will see. Okay, ठीक है, ओके जी। तो मेन जो हमारे पास लाइब्रेरी को चलाते हुए आपने चीज़ें देखी हैं वो ये इश्यूज हैं। और अगर मैं वापस इसकी गिटहब रेपोजिटरी पे जाऊं तो हमारे पास, हम पहले नहीं होंगे होपफुली जिन्होंने कोई इश्यूज वगैरह रिपोर्ट किए होंगे, बिल्कुल किसी ने भी नहीं किए हुए। 75 क्लोज्ड इश्यूज हैं, 75 लोगों ने इसके इश्यूज यहाँ पे प्रेडिक्ट किए हैं, ठीक है। So there might be some issues with these kind of libraries, लेकिन ये है कि अगर आप इनके कोड को देखें, इनकी एग्जांपल को देखें, then you can run these things in a nice way. लेकिन आपको एक चीज़ अब जो मैं बताने जा रहा हूँ, आप में से कितने लोगों ने अभी तक ये समझा कि वो ये लाइब्रेरी को रन कर सकते हैं। और ये बाय the way ये जो लाइब्रेरी है बेसिकली ये तकरीबन चार पाँच साल पहले आई है, चार साल पहले आई है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसको वो अपडेट करते गए हैं, but still it's not really updated, जिसके थ्रू ये सारे के सारे अच्छे तरीके से काम कर पाए। अब में से कितने लोग हैं जिनको लगता है कि they can run this library और उन्हें जो चीज़ें आज अभी अभी हमने देखी हैं वो समझ आई हैं? इंस्टॉलेशन के स्टेप आपको मैं पहले बता देता हूँ। सबसे पहला स्टेप है, आपने एक फोल्डर बना लेना है जिसके अंदर autoviz को क्लोन करना है, ठीक है। दूसरा स्टेप ये है कि आप इस क्लोन्ड के अंदर से रिक्वायरमेंट की फाइल के साथ अपने पास जो है, सॉरी, कोंडा एनवायरनमेंट आप पहले बनाएंगे क्लोन करने के बाद, और फिर उसके बाद आप रिक्वायरमेंट्स के साथ उसको इंस्टॉल करेंगे। अच्छा, जो स्टेप इन्होंने यहाँ पे बताया है इंस्टॉलेशन का, मैंने जब वो फॉलो किया उसकी वजह से मेरे पास जो डायरेक्टरी थी autoviz के अंदर मुझे जाना पड़ना था, फिर मैं ये इंस्टॉल कर सक, कर सकता था और उसके बाद ये रन होनी थी। But I did another way, मैंने पिप इंस्टॉल करके यहाँ पे autoviz सेपरेट से इंस्टॉल की। अब अगर आप ये सारी चीजें ना करें, so what else can you do? Simple बताऊं आपको, अब गौर से देखिएगा मैं क्या करने वाला हूं। मैं इस इस फोल्डर को यहीं पे रहने देता हूं, ये जो फाइल थी हमारी, ठीक है। मैं यहां से स्क्रीन थोड़ी सी बड़ी करता हूं आपको सिर्फ बताने के लिए कि हम क्या करने वाले हैं। मैं यहां से वापस जाता हूं, कोंडा डी एक्टिवेट, यहां से वापस आ गए। अब हमारे पास जो फोल्डर है यहाँ पे, ये autoviz का ईडीए के अंदर जो मैंने बनाया था, इसको मैं डिलीट करने लगा हूं, ठीक है। ये मैंने डिलीट कर दिया और यहाँ पे मैं conda environment remove minus n autoviz, इसको मैं यहाँ पे रन करता हूं, जिससे मैंने उस एनवायरनमेंट को रिमूव कर दिया, autoviz के एनवायरनमेंट को, ठीक है। अब मैं आपको स्टार्ट से बताता हूँ बेस्ट वे क्या होना चाहिए इसका इंस्टॉलेशन का, तो आप भी उसको ट्राई कीजिएगा। अच्छा, ये मैंने कर लिया। अब मैं स्टार्ट से बिल्कुल शुरू से आपको दोबारा से बताने लगा, क्योंकि आपने वीडियो भी वापस देखनी थी, तो मैंने कहा चलो आपको बेस्ट वे बता दूं जिसकी वजह से ये इंस्टॉल होनी चाहिए। पहला, कोंडा क्रिएट माइनस एन, नाम है जी autoviz हमारे इन्वायरमेंट का, और इसके अंदर Python is equal to 3.7 ये हमने इंस्टॉल करना है, ठीक है। माइनस सी मैं एनाकोंडा कह सकता हूँ यहाँ पे, माइनस सी का मतलब चैनल जो है, ठीक है, और एंड पे मैं माइनस वाई लगा देता हूँ। तो conda create minus N, autoviz का एनवायरनमेंट बना रहे हैं, पाइथन 3.7 इंस्टॉल कर रहे हैं, इस चैनल से हम कर रहे हैं और वाई दबा रहे हैं। Let's run this, ठीक है, ये मैंने इसको रन किया। अब हमेशा आपने जब एक्टिवेट करना है ना एनवायरनमेंट को, सेम स्पेलिंग लिखने होते हैं। जो यहाँ पे आया है ना, आप इसी को कॉपी करके, इसको कॉपी करके यहीं पे पेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने उसी को कॉपी करके पेस्ट कर दिया, तो मेरे पास एनवायरनमेंट एक्टिवेट हो गया। यहां तक क्लियर होगी बात। अब अगला काम करते हैं, मैं यहीं पे लिखने लगा हूं पिप इंस्टॉल autoviz, ठीक है। Let's run this. In ML environment के अंदर नहीं हूं मैं, बार बार यही चीज आपको बता रहा हूं कि सेपरेट एनवायरनमेंट हमने बनाया है। मैं तीन दफा यही बात रिपीट कर चुका हूं कि सेपरेट एनवायरनमेंट बनाना है आपने, उसके अलावा उस कमरे से निकले बाहर, किसी और कमरे को बना रहे हैं हम और उसके अंदर चीजें इंस्टॉल कर रहे हैं, सेम एनवायरनमेंट नहीं है। अगर वो लिखा भी आ रहा है एमएल का तो उसे चेंज करना है ना। आप जब किसी और में जाएंगे तो कोंडा डीएक्टिवेट करके दूसरा एक्टिवेट कर लेंगे। बेस में भी नहीं जाना, बेस में तो कुछ नहीं करना, आपने सेपरेट autoviz का बनाना है। अब प्लीज बातों पे गौर करें, ये, ये वो लोग हैं या तो जो लेट आ रहे हैं। मैं यहाँ पे इसको जरा रोकता हूँ वेटिंग रूम को। तो अभी जो आपने काम किया है ना, इससे क्या हुआ है, autoviz सारी की सारी आपकी इंस्टॉल हो चुकी है, which I think is the nice way rather than going towards the requirement. लेकिन हम इसको रन करके देखने वाले हैं जब ये इंस्टॉल हो जाएगी। अब आप मुझे बताएं कि खुद से प्लॉट बनाना आसान है कि ऐसे किसी बनी हुई बड़ी-बड़ी लाइब्रेरीज को यूज करना। ऑब्वियसली इंस्टॉलेशन के दौरान जब आप बड़ी लाइब्रेरी को यूज करते हैं आपको अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ती है। कैसे मेहनत करनी पड़ती है भला? आपको इंस्टॉलेशन पे अच्छा खासा खपना पड़ता है। जब इंस्टॉल हो जाए फिर सही चले ना चले ਤੁਹਾਡੀ किस्मत। वो कहते हैं ना कि पिछले बंदे ਦੇ ਤਾਂ ਅਮਰੂਦ ਚੋਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਨਿਕਲੀ ਸੀ, ਤੇਰੀ ਅਗਰ ਕੀੜਾ ਨਿਕਲਿਆ ਆਇਆ ਤੇ।
तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपकी किस्मत क्या गुल खिलाती है। By the way it's not that difficult. मैं अब autoviz को ओपन करता हूँ, डिटेक्ट करता हूँ कर्नल साहब को। यहाँ से हम autoviz का अगर हमारे पास आ जाता है, ये आ गया, इसको क्लिक करते हैं। अब मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। अगर ये सारे का सारा ठीक रन किया, it means we don't need to install any other dependencies. अगर एरर दी तो हम उस उन एरर्स को रिजॉल्व करेंगे। तो यूजुअली ये सही चलता है, यूजुअली ये एरर्स देता है। I think it's working fine. चीजों को रन करके इसने हमें आंसर्स दे दिए। तो बेस्ट वे क्या हुआ, पिप के साथ इंस्टॉल कर लो, कोई वो क्लोनिंग श्लोनिंग करने की जरूरत नहीं है। Obviously you need to add a lot of other commands जिसकी बेस पे आपके सारे के सारे प्लॉट्स यहाँ पे शो हों, और वो प्लॉट्स कब शो होंगे, जब ये डीक्यू इश्यूज को आप रिजॉल्व करेंगे। ठीक है, इसमें इतनी मिसिंग वैल्यूज हैं और फलां में इतनी मिसिंग वैल्यूज हैं, फलां में इतनी मिसिंग वैल्यूज हैं। ठीक है, अब इसके लिए आपको आज मैं दो एक्सटेंशंस बताने वाला हूँ। The first one is called Codeium, code I U M, code I U M, yes. तो ये है जी code I U M, A I coding auto complete करता है ये। इंस्टॉल इसको कर लें, एक ये है। The second one is called black box. Black box क्या करता है, ये भी आपको AI कोड जनरेट करके देता है। आपने सिर्फ बताना है कि क्या करना है। ठीक है, there is another one called GitHub Copilot, उसको भी हम करते हैं इसके बाद इंस्टॉल। ये तीन एक्सटेंशन जो हैं ये आपको प्रॉपर वे में AI कोड करके देती हैं। तो autoviz हमारा यहीं पे इसको हम रोकते हैं, क्योंकि जाहिर बात है इस पे आप ज्यादा मेहनत करेंगे तो और भी सीख लेंगे, लेकिन फॉर नाउ इट्स इनफ।